Hello everyone, good morning. This video is for class 10 subject geography. Uh, our topic uh, continuous जो टॉपिक है हमारा that is the technological reforms. इससे पहले वाले वीडियो में हमने Institutional reforms आप लोगों को ख़त्म किया था। आज मैंने कंसेक्यूटिव uh, दो वीडियो अपलोड किया है क्लास टेन के लिए, क्योंकि मैंने पिछली बार uh, एक दिन वीडियो अपलोड नहीं किया था uh, कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से। सो ये दोनों वीडियो आप लोग देख लीजिए। इसमें हमने यानी एक ही टॉपिक को दो वीडियो में आप लोगों को एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। One is the institutional reforms, another is the technological reforms. Institutional reforms आपको पहले वीडियो में भी बताया गया है हमने uh, कि क्या क्या Institutional reforms लाया गया है एग्रीकल्चर सेक्टर में। इंडस्ट्रियल सेक्टर इतना ग्रोथ करा रहा है तो इंडस्ट्री एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रहे थे, बाधाएँ आ रहे थे, जिसमें रिफॉर्म्स लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत था। तो सम टेक्नोलॉजिकल Institutional reforms जो हमने पढ़े हैं, there are the collectivization, consolidation of holding corporations, abolition of zamindars, land reforms को सेटअप किया गया था फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स में। और दूसरा ख़ासकर इंश्योरेंस दिया गया है, जब ड्राउट आ जाते हैं या फ्लड आ जाते हैं या साइक्लोन, फायर, डिजीज़ कुछ भी हो जाता है तो उस वक़्त उनके अगेंस्ट में उन्हें इंश्योरेंस पॉलिसी रखाया जाता है ताकि वो आराम से उस चीज़ को फिर से फिलअप कर सके। दूसरा है ख़ासकर उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड ग्रामीण बैंक्स हो, कोऑपरेटिव सोसाइटी, ताकि वो लो इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड कर सके, ख़ासकर एग्रीकल्चर की ज़मींदार को, मेन मेन जितने सारे किसान हैं उनको, नीडी पीपल्स को। दूसरा अलग अलग स्कीम्स रखे गए हैं, अलग अलग लोन फैसिलिटी के स्कीम्स रखे गए, लाइक किसान क्रेडिट कार्ड हो, पैसा हो, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम्स हो, मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो। This all about the institutional reforms. So today our topic is technological reforms की टेक्नोलॉजिकल reforms क्या क्या लाया गया है, क्या क्या लाया गया है ख़ासकर एग्रीकल्चर सेक्टर्स में। हमने क्लास नाइन में भी आप लोगों ने और एट क्लास में भी ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ा था। आप लोगों को हमने बोला गया था कि इन ग्रीन रेवोल्यूशन को जब डॉक्टर स्वामीनाथन ने इंडिया के अंदर जब ग्रीन रेवोल्यूशन को लाना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि नाइनटीन सिक्सटीज़ में जब सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट में इंडिया के अंदर फेमाइंस बढ़ा था, भुखमरी बढ़ी थी, तो उस वक़्त डॉक्टर स्वामीनाथन ने भी सोचा, वो एक ख़ासकर जो वेस्टर्न इन्वायरमेंटलिस्ट थे, ख़ुद भी एक इन्वायरमेंटलिस्ट थे, तो उन्होंने एक वेस्टर्न इन्वायरमेंटलिस्ट जो था उससे प्रभावित होकर उसकी अवेयरनेस से उन्होंने इंडिया के अंदर भी ग्रीन रेवोल्यूशन को लाना स्टार्ट कर दिया था, जिसमें high yielding variety of seeds इस्तेमाल किए गए थे, जिसमें डिफरेंट मॉडर्न इनपुट्स इस्तेमाल किया गया था। Different type of modern technology इस्तेमाल करके उन्होंने अलग अलग जगहों पे सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कराने की कोशिश की, जिसमें उन्होंने वीट की सबसे ज़्यादा high yielding variety of seeds को यूज़ करके पूरे इंडिया को फ़ूड प्रोवाइड किया गया था, ग्रीन रेवोल्यूशन लाया गया था। वाइट रेवोल्यूशन भी एक तरह के रेवोल्यूशन है। नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब सिक्सटी सेवन सिक्सटीज़ के बाद जब एटीज़ नाइन्टीज़ में इंडिया के अंदर ग्रीन वाइट रेवोल्यूशन लाया गया था, ख़ासकर डेयरी से रिलेटेड, जिसे ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। तो इस तरह के टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म्स भी लाया गया है, टेक्नोलॉजी में बढ़ोतरी लाया गया है। पुराने वाले टेक्नोलॉजी से हट कर उन्होंने कुछ ऐसे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके प्रोडक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश किया। दूसरा ख़ासकर टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म्स में ये लाया जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में कि वेदर जो बुलेटिन्स होते हैं, यानी वेदर से रिलेटेड जितने सारे ख़ासकर एक्टिविटीज़ लाइक अगर उन्होंने एक महीने के लिए, दो महीने के लिए क्लाइमेटिक कंडीशन हो, वेदर कंडीशन हो, वो किस तरह के, तो पहले ही उन्हें ख़ासकर उस वेदर के बारे में बोला जाता है कि आज ये ये होने वाला है, तो सैटेलाइट के थ्रू। तो इस तरीके के बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म्स लाया गया है, एग्रीकल्चर प्रोग्राम्स चलाए गए गवर्नमेंट द्वारा, ताकि लोग अवेयर हो जाए, लोगों को पता चले एग्रीकल्चर एक्टिविटी के बारे में कि एग्रीकल्चर में किस किस तरह की कल्चराइजेशन किया जा सकता है उन्हें। रेडियो एंड टेलीविज़न्स पे अलग अलग प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं किसानों के रिलेटेड, ख़ास कर कि उन्हें किस तरह के बदलाव लाना लाया जाए, किस तरह के उन्हें पेस्ट इस्तेमाल करने हैं, किस तरीके की ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग करने हैं, इन ऑर्गेनिक से क्या नुकसान होता है, इस तरीके के बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाए जाता है। तो this is all about the technological reforms, ताकि लोगों को आगाह किया जाए, लोगों को अवेयर किया जाए। दूसरा है subsidy on agriculture product. Subsidy provide करते हैं ख़ासकर फार्मर्स के लिए, ताकि ये है कि सब्सिडी सब्सिडी का मतलब ये है कि अगर कोई पेस्ट ख़रीदना हो या कोई क्या बोलते हैं उसको, मिनरल्स ख़रीदना हो या कोई भी फर्टिलाइज़र ख़रीदना हो, तो अगर वो दो सौ या तीन सौ के दाम पे देता तो गवर्नमेंट।
फिफ्टी परसेंट सब्सिडी पे उस फार्मर्स को दो सौ की जगह पे सौ में प्रोवाइड कराता है। ये बोलते हैं कि सौ हम फिलअप कर देंगे, सौ आप फिलअप कर दो ताकि आपकी एग्रीकल्चर में भी आपको फ़ायदा हो जाए। तो इस तरीके के बहुत सारी सब्सिडी उन्हें प्रोवाइड किया जाता है। So this is all about the technological reform. Previous video में हमने आप लोगों को Institutional reforms पढ़ाया गया है एग्रीकल्चर के रिलेटेड, ठीक है। तब तक आप लोग ये देख लें। Thank you so much.